हेलो दोस्तों वेल्कम है आप सभी का एक और नए वीडियो में कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं आप सभी को थैंक्यू बोलना चाहूंगा क्यूंकि आज मैं बहुत खुस हूँ पहले भी एक बार मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप सभी को मैंने थैंक्यू बिस किया था आज का भी वीडियो आप सभी को थैंक्यू बिस करने के लिए है क्यूंकि दोस्तों आप सभी के सहयोग से आप सभी के सपोर्ट से आज मुझे गूगल की तरफ से आड्रस वेरिफिकेशन पर गूगल की तरफ से तो आज मैं बताऊंगा कि यह मुझे कितने दिनों में मिला है मैंने कितना इंतजार किया इसके लिए कितने मैंने वीडियो बनाए कैसे कैसे वीडियो बनाए क्या जर्नी रही है आज तक की मेरी यह सारी चीजे मैं आज आपको इस आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत है मेरा भी नया चैनल है इतनी ज़्यादा मेरे चैनल के भी ग्रोथ नहीं हुई है अगर आप मुझे सपोर्ट करेंगे आप मुझे सयोग करेंगे तो मेरा चैनल भी ग्रोग करेगा मैं भी एक यूटूबर बन पाऊंगा प आद उपर मैंने एक दो बार वीडियो बनाये भी थे, पर मेरा वीडियो नहीं चला और मुझे अच्छी जानकारी भी नहीं थी पहले divisquarter मैंने गूले दो-चार वीडियो बनाये और बंद कर तो मेरे वीडियो नहीं चल पाय तो इस पार जो मैंने वीडियो बनाए मैं continue बनाता रहा क्या हो मेरे साथ आखिर मैंने continue वीडियो क्यों बनाए ये सारी चीजे मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा कितना टाइम दोस्तों मुझे अभी तक लगा है वीडियो बनाते बनाते मेरा चैनल monetize कैसे हुआ ये स चैनल को सेर भी किजिए वीडियो को क्योंकि कोई सपोर्ट करें ना करें लेकिन यार यूटूबर को सपोर्ट करना ही चाहिए बाकि जो भी वीडियो देख रहा है प्लीज यार वीडियो लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करतीजेगा क्योंक पाता है तभी वो कुछ कर पाता है उसी तरह से आप लोग भी मेरी फैमिली हो तो प्लीज या सपोर्ट ज़रूर करना अब मैं दोस्तों बता दूं कि मुझे कितना टाइम लगा मेरे यूटूब चैनल को ग्रोग करने में Mैंय दोस्तों मेरा फैक्चर हुआ था 17 सिप्तंबर को 11 सिप्तंबर के बाद 2-4 दिन मुझे हॉस्पिटल में लगया उसके बाद मैं घर आया एक महने के बाद मैं तोड़ा फूट चलने लगा था उसके बाद मैंने सोचा कि मैं घर पे बैठा हूँ तो मैं वीडियो बनाओं क्यूंकि दोस्तों मैं घर पे बैठे बैठे बहुत जादा बोर हो रहा था मुझे चार महीने तक घर पे बैठना पड़ा उन चार महिनों में जब मुझे एक महिना हो गया बैठे बैठे तो मैं बहुत ज़्यादा बोर होने लगा है आखिर मैं बैठे बैठे क्या करूँ जॉब करने वाला बैक्ती इनने दिनों तक घर पे बैठे रहना एक बैठे रहना बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा था फिर मैंने वीडियो बनाया पहला वीडियो जो दोस्तों मैंने बनाया था वो लेटे लेटे और मुबाइल को ऐसे आगे करके और बैक कैमरे से मैंने मैंने वीडियो को रिकोड किया कि दूस्तों पैर में फैक्चर था तो में गूरी तरह से उठके बैठ नहीं बारा हैं तो मैं लेट के वीडियो बनाया था वीडियो मेरा इतना अच्छा तो नहीं बना था लेकिशित will certainly वो सारे मैंने वीडियो में बताए लोगों को उसके बाद मैं डेली एक वीडियो बनाया करता था किसी दिन छूट जाए भले ही नहीं तो मैं डेली एक वीडियो बनाता था और उसके बाद डेली अपडेट कर देता था एक वीडियो कभी एक विडियो कभी दो विव कभी दस विव कभी 50 विव ऐसे करते धीरे धीरे विव बढ़ते गए और लगभग एक डेड़ महीने में हमारे हर वीडियो पर 200-300 daily के view आने लग गया फिर मुझे लगा कि वीडियो बाइरल हो जाएगी तो मैं continue वीडियो बनाता रहा बनाता रहा और धीरे धीरे लगबग तीन महिने में हमारे 1000 subscriber और 4000 घंटे बास time complete हो गया तीन सबा तीन महिने लगबग time लग गया लेकिन दोस्तों मैंने वीडियो continue बनाया तब जाके तीन महिना time लगब जो भी लोग बताते हैं कि दो महिने एक महिने में वीडियो बाइरल हो जाती है तो यार ऐसा है सारे चीज़े डिपेंट करती है वीडियो बाइरल होने के उपर अगर वीडियो आपका एक ही दिन में पायरल हो गया तो आपका चैनल एक ही दिन में monetize हो जाता है जहां लागों लोगों में वीडियो पहुंचता है लागों अगर आपके वीडियो को देखते हैं तो फिर लागों में हजार लोग तो ऐसे होता ही है जो सब्सक्राइब कर देंगे लेकिन जब लाक लोग आपका चार में दस मिनट का वीडियो देखें के तो चार हजार गंटे होने में टाइम नहीं लगता है लेकिन अगर आपके चोटे-चोटे वीडियो हैं और 100-200 लोग भी देखते हैं तब भी तीन-चार महिने में आपका चैनल मोनटाइज हो जाता है पर जानकारी को वीडियो में बताना यह सारी चीजे एक मेहनत है क्योंकि वीडियो के बनाने के लिए कैमेरे के सामने बैठ कर वीडियो रिकॉर्ट करना ही सबसे बड़ी मेहनत है क्योंकि जब भी एक मेरे के सामने बैटो तो भूल जाओ फिर क्या करना है तो दोस्तों ऐसे करके मेरा चैनल मॉनटाइज हुआ मैंने मॉनटाइज के लिए मैंने कुल को अपलाई कर दिया और दो दिन पिन के लिए अपलाई कर दिया तो दोस्तों क्या हुआ कि मैंने जब अपलाई किया था तो अपने अपने गाओं का अड्रस डाल दिया और मिस्टेक से मैंने मोबाइल नंबर नहीं दिया कि मुझे लगा कि एड्रस में मोबाइल नंबर तो होता ही है उसमें सो और हो जाता है सब्चाइब दुबारा मैंने अपने आफिस के ड्रस के कि दुबारा अपलाई करती बाद दोस्तों यह मैंने लगबाग जूनमें किया था साइथ 15 19 जून तो कि उसके बाद अभी मुझे दो दिन पहले मिल गया जब मुझे कॉल आया कोरियर से के मेरा डिपिसकी वेड़ पे आया और मुझे क्वाल किया सर आपका कॉरियर है गूगल की तरब से मुझे सुनकर बहुत खूसी हुई कि मुझे लगा यार हाँ एड्रस बेरिफिकेशन पिन आ गया है मैंने कई लोगों को बताए यार मेरा यूट्यूब से पिन आ गया मुझे बहुत अच्छा लगा मैं गया तो लोग मुझे पूछ रहते हैं क्या है सरोज भाई क्या है तो मैंने बताया यार यूट्यूब की सभी लोग बोलने लगा दोस्तों इतना अच्छा लगा था मुझे उमीद ही नहीं थी कि मेरे पास भी कभी यूटूब का वेरिफिकेशन पिन पहुंचेगा लेकिन दोस्तों जब मिला तो सच में बहुत अच्छा लगा तो फिर मैंने सोचा वैसे मैं इसको अभी तक में आप लोगों ने वीडियो लाइक किया लोगों ने वीडियो शेयर किया वीडियो देखा यह सारी चीजे सब कुछ आपने ही किया तो सारा स्री आप लोगों को चाता है इसके लिए आप सभी का दिल से थैंक्यों बस आपका सपोर्ट ऐसे ही बना रहे ताकि हम आगे बढ़ मुझे WhatsApp कर सकते हैं थोड़ा पहुट लेट जरूर हो सकता है लेकिन 100% में आपको रिपलाई जरूर तो बस यार थेंक्यू आप सभी का यही बताना था मुझे मैंने आपको बताया कि मेरी जन्नी कैसी रही है अभी लगा अक्टूबर नवंबर में मैंने यह बनाया था वीड फिर मैं continue वीडियो डाला और मैं यहां तक पहुंचा अभी तब दोस्तों मेरी कोई earning तो हुई नहीं है 22-24 डॉलर हो रखता है अब जब मेरी फर्स्ट पैमेंट आएगी तो मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो इसका बनाऊंगा अभी मैं आपको next वीडियो बनाऊ हूं कि कैसे ब्रिक्च जल्दी हील होता है सारी चीजे मैं बताता हूं आप लोगों को वीडियो में बहुत भाईयों की मैंने help की है बहुत लोगों का call आता है मुझे अच्छा लगता है मैं उन्हें सपोर्ट करूं क्योंको दोस्तों मुझे भी किसीने किसीने सपोर्ट कि है आप हूं किया ही है आप लोगों कि मुझे सपोर्ट किया तो मुझे अच्छा लगता है आपका सपोर्ट करो है वेसक आपने मेरा चैनल किया है नहीं किया है कोई फ़रक नहीं पड़ताा कर दोगे तो बहुत अच्छी बात है चोटे वाई क्या सपोर्ट हो जाएगा l포 erfolg तो यह मेरा पिन आपने देख लिया अब मैं इसको फार्ट देता हूं कि यहां पेस्ट में बताया हुआ है कि इसको यहां से काटना है हो सकता है दोस्तों यह थोड़ा आपको उल्टा दिख रहा हो क्योंकि मैं सेल्फी कैमेरे से कि डीरिकोर्ट करें कि दोस्तों मेरे पास कोई हैंसा शेट आप नहीं है जिसने रखें मैं वीडियो करूं है अपने बैट रोम में में बैठा हूप उद्यहर है आपको इसको फ्हाड़ना है तो चलिए बस सिंगल पेपर है इसके अदर थे यह वह मंपीन होगा कि जिए देख स्षथ पिंदा क्या नंबर है मेरा अलाकि यह आप मताती हम कुछ ज्यादान coch Evans कुछ नहीं होता है यहां पर कुछ अपने कंती के भारे में आफिस के बारे में लिख करा होता है नीचे आपनीचे पहर नंबर बड़ा होता है जिसे प्वाद में हमारा है यहां पर आड्रस प्ढ़ा होता है मोबाइल नंबर बगरा बस इतना ही ए और नीचे यहां पर इनकी औरस प्ढ़ा होता है ठीक हाज तो पोखला में यूटूब का पॉकिस है इसको हम लेते हैं खोल कि मुझे बड़ी खुसी हो रही है दोस्तों क्योंकि बड़े दिनों से उम्मीद थी कि यार यूटूब का पिन मिलेगा बस आज मिल ही गया समझी सकते हो कि इतनी खुसी हुए कई बार मैंने सोचा कि मैं इक यूटूबर बनौँ लेकिन दोस्त बहुत बार वीडियो भी बनाया है नहीं चल पाता है कि कि हम सुचते हैं कि बहुत जल्दी बाइरल हो जाए वीडियो और मैं बहुत जल्दी यूट्यूबर बन जाओं तो ऐसा नहीं होता है बहुत टाइम लग जाता है अब अभी तक आप माल लो कि मुझे लगवग 6 मैने से उपर हो गया है पर 6 मैने से उपर अभी तक मेरी फर्स चैली यूट्यूब की तरफ से आई नहीं है और हो सकता है जल्दी ही आ जाए तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह है नंबर आपको उल्टा दिख रहा होगा यह नंबर है 652668 तो बस आप चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पे और इसको कर लेता हूं वेरिफाई या चिज मैं और कोइना चाहूंगा दोस्तों अगर आप भी यूटोबर बनना चाहते हैं तो आप यूटोबर बन सकते हैं बस आपको क्या करना है आपको लगन रखनी है कि हाँ मुझे यूट्यूबर बनना है और मुझे बाइरल बोना है continue daily आप एक वीडियो बनाईए आप एक topic सेलेक्ट किजिए कि किस पे आपको काम करना है जो आपके लिए बहुत जबह सिंपल हो जिसमें आपकी रूची हो जिसमें आपका इंट्रस्ट हो आप सिर्फ वही topic चुनिए और continue वीडियो बनाते जाएए आप देखना एक दिन आप बाइरल जरूर हो जाएगे सब्सक्राइब करने के लिए और उमेद करता हूं आगे भी आप लोग मुझे बहुत सब्सक्राइब करेंगे फिर मिलेंगे आप से एक नए वीडियो में अब तक के लिए बाए थैंक यूव